हे एवरीवन, मैं हूं सावित्री और आप देख रहे हैं RadhaKiRasoibysjs। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूं गेहूं के आटे का बहुत ही हेल्दी और टेस्टी मज़ेदार नाश्ता। तो फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करने से पहले आप सभी को राधे राधे। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं मेरे तरीके से। तो फ्रेंड्स, नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले एक बर्तन में दो कप पत्ता गोभी है, इसको बारीक बारीक काट लिए हैं। एक शिमला मिर्च और एक गाजर है, गाजर को कद्दूकस कर लिए हैं और शिमला मिर्च को बारीक बारीक काट लिए हैं। एक बारीक कटा प्याज और एक चम्मच नमक डाल करके इसको अच्छी तरह से मिला देंगे। चम्मच की सहायता से मिला लेंगे ताकि इसमें जितना भी पानी होगा सब्जियों में वो छोड़ देगा। तो यहाँ पे इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे ताकि जितना भी सब्जियों का पानी होगा रिलीज हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, 10 मिनट बाद जैसा कि आप देख सकते हैं कि सारा पानी इसमें से रिलीज हो गया है और इसको निचोड़ करके थोड़ा-थोड़ा करके इसको निचोड़ देंगे ताकि ये जो सब्जियां हैं थोड़ा सा ड्राई हो जाए, नहीं तो फिर स्टफिंग करने में दिक्कत होगी। इसलिए इसको इसे कपड़े में भी आप मलमल के कपड़े में भी छान सकते हैं अच्छी तरह से, वो छन जाता है उसमें भी, और ये हाथ से भी अच्छी तरह से बहुत ज़्यादा पानी निकल जाता है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इतना पानी निकला हुआ है, लेकिन इसको फेंकेंगे नहीं फ्रेंड्स, इसको आटा गूँथने में इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर एक कप गेहूं का आटा है, जैसा कि आप देख सकते हैं, जो घर में हम लोग नॉर्मल रोटी बनाते हैं वही आटा है। और हाफ टी स्पून यहाँ पे अजवाइन लिए हैं, थोड़ा सा टेस्ट भी अच्छा आता है और डाइजेशन भी अच्छा होता है इससे। और जो सब्जियों वाला पानी है पहले इसी पानी को इस्तेमाल करेंगे, फिर जैसा ज़रूरत लगेगा तो ही अलग से पानी लेंगे, नहीं तो इसी पानी से थोड़ा सा टाइट आटा इसका लगाना है, बहुत ज़्यादा इसको नरम नहीं करना है, सख्त ही थोड़ा सा डो बनाना है इसका। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि बहुत ही सख्त डो बनकर तैयार है। और यहाँ मुझे पानी की आवश्यकता नहीं हुई है, तो सब्जियों का जो पानी बचा था उसी से गूँथ करके आटा तैयार हो चुका है। अब इसको ढक करके रखेंगे 20 मिनट के लिए रेस्ट पर, ताकि आटा अच्छे से रेस्ट कर ले। अब यहाँ पर डालेंगे थोड़ा सा धनिया पत्ती है, इसको बारीक बारीक काट लिए हैं। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है, हाफ टी स्पून नमक डालेंगे। पहले भी नमक डाले थे तो पानी के साथ थोड़ा सा कम हो गया होगा, इसलिए हाफ टी स्पून और इसमें ऐड किए हैं। एक चम्मच ऑरिगेनो है, इसका टेस्ट थोड़ा सा बच्चों को बहुत पसंद आता है इसलिए ऐड की हूँ, बाकी ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे ऐड करें या स्किप भी कर सकते हैं। हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर है तीखेपन के लिए, आपको तीखा पसंद हो तो ही इसको यूज करें, तीखा आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। और यहाँ पे फ्रेंड्स डो भी अच्छे तरह से रेस्ट कर लिया है, इसके छोटे-छोटे लोई बना लेंगे।
छोटी छोटी लोई बना लेंगे तो फिर इसको बेलने में आसानी होगी। जैसा कि देख सकते हैं कि बहुत ही बड़ा बड़ा लोई नहीं लेना है, थोड़ा छोटा छोटा ही, जैसे हम लोग सिंपल पूरी बनाते हैं उसी साइज़ का लेना है ये मिश्रण। और थोड़ा सा इसको चपटा करके थोड़ा सा इसको कर देंगे लोई टाइप में, तो थोड़ा सा बेलने में आसानी होगी। और फ्रेंड्स, मेरी आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो इसको एकदम पतला बेलना है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं। और एक चम्मच इस पर ले करके हरी चटनी अप्लाई करेंगे। जो हम लोग नॉर्मल धनिया, लहसुन, हरी मिर्च का चटनी बनाते हैं वही चटनी है, तो थोड़ा सा इसे चटपटा टेस्ट आ जाएगा। और इस पर थोड़ा सा इसके ऊपर शेजवान सॉस अप्लाई किए हैं, इसका भी टेस्ट बच्चों को बहुत पसंद आता है। बाकी आपके पास शेजवान सॉस ना हो तो टोमेटो केचप भी अप्लाई कर सकते हैं। और इस पर थोड़ा थोड़ा सब्जियां डालेंगे जो अभी मसालों के साथ तैयार किए हैं। बहुत ज़्यादा नहीं करना है, थोड़ा सा एक लेयर ले जाना है सब्जियों का और थोड़ा सा इसको रोल करते रहना है दबाते हुए, ताकि अच्छे से ये सेट हो जाए। जैसा कि आप देख सकते हैं कि आसानी से ये सेट हो जा रहा है, फिर खुलने का चांस नहीं रहेगा फ्रेंड्स। थोड़ा सा इसको दबाते हुए ले जाना है बस, क्योंकि इसमें अंदर सब्जियां भरी हैं। तो आसानी से इसे रोल टाइप में आप किसी भी शेप में इसको बना सकते हैं। और ये नाश्ता फ्रेंड्स बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई एक बार करिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। अगर एक बार इस नाश्ते को बना लिए तो आप बार बार बनाना पसंद करेंगे। और सबसे अच्छी बात है कि ये गेहूं के आटे से बना हुआ है फ्रेंड्स, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। और सुबह शाम आप इसे चाय के साथ भी बना करके एंजॉय कर सकते हैं। तो ऐसे ही थोड़ा सा इसको साइड से दबा देंगे ताकि ये सेट हो जाएगा, स्टफिंग बाहर नहीं निकलेगी। आप चाहें तो पानी लगाकर भी इसे सेट कर सकते हैं, बाकी ऐसे भी सेट हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि एकदम स्प्रिंग रोल जैसे बन कर के ये तैयार हो गया है। और इसमें तो फ्रेंड्स सीट वगैरह भी बनाने की झंझट नहीं है, तो ये झटपट नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। और सारे नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। अब यहाँ पे लिए हैं एक जाली वाला थाली और इसमें तेल से इसको ग्रीस कर दिए हैं। उसके बाद इसमें नाश्ता को रख देंगे। और यहाँ पर पानी पहले से बॉईल होने के लिए रख दिए थे, तो यहाँ पे पानी बॉईल हो रहा है। और इसमें थोड़ा सा एक स्टैंड रखेंगे, उसके बाद प्लेट रख देंगे ताकि ऊपर पानी नहीं जा पाएगा नाश्ते में, इसलिए। और इसको रख करके ढक देंगे और पंद्रह मिनट तक इसको ढक करके स्टीम देना है मीडियम फ्लेम पे, लो फ्लेम नहीं करना है यहाँ पे। पंद्रह मिनट में अच्छी तरह से स्टीम हो जाएगा।
तो यहाँ पे फ्रेंड्स पंद्रह मिनट हो चुका है और जैसा कि आप देख सकते हैं कि नाश्ता एकदम अच्छी तरह से पक गया है। इसको ठंडा होने के लिए साइड रख देंगे। अब इस पे से उतार देंगे केयरफुली और यहाँ पर नाश्ता ठंडा हो चुका है जैसा कि आप देख सकते हैं। और यहाँ पर चार टेबल स्पून मैदा लिए हुए हैं। इसमें पानी डाल के थोड़ा सा इसका लम फ्री घोल बनाएंगे जैसा कि आप देख सकते हैं। आप चाहें तो नाश्ते को ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं बिना फ्राई किए भी, क्योंकि नाश्ता अच्छी तरह से पक चुका है। अब इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ती और नमक डाल देंगे। डाल करके अच्छी तरह से मिला लेंगे और बहुत ज़्यादा इसका पतला घोल नहीं करना है, थोड़ा सा थिक ही रखना है जैसा कि इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं। और एक एक नाश्ते को ले करके इसमें डिप करके फ्राई करेंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसे फ्राई करना है, लो फ्लेम पे फ्राई नहीं करना है क्योंकि नाश्ता पहले से पका हुआ है इसलिए। तो इसको एक एक नाश्ते को जितना आपके पैन में जगह हो उतना डाल करके इसको फ्राई कर दें और मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसको फ्राई करना है। थोड़ा थोड़ा ऊपर से भी तेल डाल देंगे ताकि ऊपरी सतह भी थोड़ा सा सेट हो जाएगी और इसको सावधानी से थोड़ा सा पलटते रहेंगे जैसा कि आप देख सकते हैं। और इसको अलटते पलटते गोल्डन ब्राउन होने तक या क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि बहुत ही झटपट फ्राई हो जाएगा फ्रेंड्स और इसमें कलर बहुत प्यारा आ चुका है जैसा कि आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस नाश्ते को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, बिना झंझट का बनता है। जैसा कि मैं बता चुकी हूँ पहले कि इसमें सीट बनाने का भी झंझट नहीं है। जैसे स्प्रिंग रोल बनाते हैं आप तो उसमें बहुत सारे झंझट होते हैं, लेकिन ये बहुत ही आसानी से बन जाता है और इसका टेस्ट तो पूछिए मत, एकदम लाजवाब होता है और हेल्दी भी। तो यहाँ पे सारा नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है जैसा कि देख सकते हैं। बहुत ही ऊपर से क्रिस्पी बना हुआ है फ्रेंड्स और अंदर से सॉफ्ट। तो लीजिए फ्रेंड्स, gehun ke aate का हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसका कलर बहुत ही प्यारा आया हुआ है और एक कप आटे में बहुत ही ढेर सारा बन गया है नाश्ता। और इसको काट करके आपको दिखाती हूँ कि बहुत ही क्रिस्पी बना हुआ है। मार्केट में बहुत ताज़ी ताज़ी इस टाइम सब्जियाँ मिल रही हैं, तो इसे ज़रूर बनाइएगा, ट्राई करिएगा और कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा कि मेरी रेसिपी आज की आपको कैसी लगी। आपके एक कमेंट से मुझे जो मोटिवेशन मिलता है उसी मोटिवेशन से मैं इतनी नई नई रेसिपी लेकर आती रहती हूँ।